जहन दोस्तो स्वागत आपका मेरे चैनल अलफा सोलजर में दोस्तो अगर आप पुलीस या फिर पैरामिलिटरी फोर्स की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें क्या होता है कि आपको फिजिकल एक्जाम में 5 किलोमेटर की रणिंग 25 मिनट में पूरी कन्नी होती है तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि 15 दिनों की अंदर अंदर आप 5 किलोमेटर की रणिंग की तैयारी कैसे कर सकते हैं तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दू दोस्तो कि 15 दिन 5 किलोमेटर की रणिंग की तैयारी के लिए काफी होते हैं 15 दिन के अंदर अब अच्छी खासी रणिंग कर सकते हैं और 25 मिनट में 5 किलो मीटर पूरी कर सकते हैं तो इसके लिए जो सबसे पहले आपको करना है आपको बिना time waste किये 15 दिन तक regular रणिंग करने के लिए जाना है इस running के लिए अपने आपको पूरी तरीके से समर्पित कर लेना है यानि कि आपको per day running करने जाना है एक भी दिन skip नहीं करना है अगर आप starting कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि शुरू के 5 दिनों में अपने आपको 5 km दोड़ने लाइक बनाना है यानि कि पहले दिन 1 km दोड़ें दूसरे दिन 2 इसी तरीके से 5 दिन 5 km आप achieve कर लें जब आप 5 km running करने लगते हैं तो उसे regular आप करते रहें धीरे धीरे क्या होगा अपने आप आपकी speed बढ़ने लगेगी तो सीदे सीदे मेरे कहने का मतलब यह है कि आप अपना stamina बनाएं तांकि आप 5 km की running कर सके यह नहीं कि आप बीच बीच में रुक रहे हैं अगर आप regular भी अपनी normal speed से दोड़ेंगे तो 25 मिनट में 5 km कर लेंगे क्योंकि मैंने यही किया जब मेरा physical का test था तो मैं दोड़ते रहा दोड़ते रहा में रुका नहीं और मैंने race को qualify कर लिया था क्योंकि यह बहुत ही आसान race है इसके साथ साथ आपको ध्यान रखना है कि आप अच्छी quality के जूतों के साथ दोड़ें अगर आप बेकार quality के जूतों के साथ दोड़ते हैं तो उससे क्या होता है कि सीन पेन होने का काफी डर रहता है और इंजरी हो सकती है तो अच्छी quality के जूते खरीदे इंडियन कंपनी जैसे की campus, sparks या फिर Asian company के आप जूते खरीद सकते हैं जो की 1000 रुपे के अंदर-अंदर इनके running suits आ जाते हैं इसके साथ साथ आपको एक चीज diet में मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो चने होते हैं, काले चने उनको रात को आप धो के पानी भीगो ले और सुबह उठने के बाद वो पानी पी ले और जब running करके आते हैं तो उन चनों को खाएं इससे क्या होता है कि आपकी जो body हो काफी मजबूत बनेगी और आपका stamina भी increase होगा अगर आप ये simple चीज़े करते हैं तो 5 km की race आराम से कर लेंगे इसके अलावा आपको कुछ भी करने के जरूत नहीं है बेस मेहनत करते रहें वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल अलफा सोलजर को सब्सक्राइब करें थैंक यू